मानिवर आपने बजट पर मुझे बोलने का मौका दिया मैं अपनी बात सुरू करना चाहूंगा मानिवर हमारे कुछ दोस्त जो कभी इधर हुआ करते थे अब वो उधर चले गए है उनके लिए चंद पंक्तियों से अपनी बात सुरू करूंगा कि कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ कैसा ये हादसा है मेरी जिन्दगी के साथ मैं हूँ किसी के साथ मेरा दिल किसी के साथ तो जो लोग उधर चले गए मानिवर उनका दिल हमारे साथ है भले वो किसी के साथ हो मानिवर इस बजट का बहुत धोल पीटा जा रहा है कि बड़ा क्रामतिकारी बड़ा अच्छा बजट बड़ा विक्सित भारत का बजट है ये बजट क्या है मानिवर पूरे देश को पता चलना चाहिए कि भारत माता की सेना रक्षा के लिए जो बजट आता है उस बजट में कटोती करने का काम किया गया 9.6% से घटा कर 9.4% किया गया भारत का अनलदाता किसान जो अपने खून पसीने से देश को चलने का काम करता है मानिवर उसका बजट करिसी का बजट 3.2% से घटा कर 3.5% किया गया स्वास्त का बजट हिंदुस्तान 144 करोन लोगों का देश से मानिवर लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि स्वास्त का बजट 1.97% से घटा कर 1.85% किया गया ट्रांस्पोर्ट का बजट 11.48% से घटा कर 11.28% किया गया पेंसन जहां एक तरह पुरानी पेंसन की बहाली की मांग हो रही है लाखो करमचारी सलक पर है और मांग करते हैं कि पुरानी पेंसन बहाल किया जाए इस सरकार ने पेंसन का बजट 5.2.0% से घटा कर 5.0.04% करने का काम किया एनरजी का बजट 2.1.0% से घटा कर 1.4.2% करने का काम किया वैग्यानिक विभाग का बजट 2.7% से घटा कर 2.6% करने का काम किया फूड सबसीडी का बजट 4.3.8% से घटा कर 4.2.5% करने का काम किया नार्थीस्ट के विकास का बजट मनीपुर की तो चर्चा आपने नहीं की लेकिन नार्थीस्ट के विकास का बजट आपने 0.13% से घटा कर 0.12% करने का काम किया सामाजिक कल्यान जिसमें आपका बिल्कुल यकीन नहीं है उसका भी बजट आपने घटाया 1.22 प्रतिसत से घटा कर 1.17 प्रतिसत करने का काम किया आपने फर्टिलाइजर का खात का बजट 3.8 अट से घटा कर 3.4 प्रतिसत करने का काम किया और food subsidy आपने घटाने का काम किया ये है आपके विक्सित भारत के खोखले बजट की सच्चाई हर वर्ग को आपने चोट पहुँचाने का काम किया मानिवर आप कहते हैं आप दुनिया की पाँचवी बड़ी अर्थ विवस्ता है पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता है अरे ये तो सच्चाई बताईए कि ये पांचवी बड़ी अर्थ विवस्ता किसके लिए हैं आप आपने चंद पूंजी पत्यों का 16 लाग करोन रुपे माफ किया ये इस देश की सच्चाई है आपने 16 लाग करों रुपए पूंजी पत्रियों का बाफ किया आपने चौदा देश के पर्धान मंतरियों ने जितना करजा लिया उससे दोगुना करजा अकेले आपकी सरकार ने लिया आपने 1.500 लाग करों रुपए करजा लेने का काम किया देश को करज में डुवाने का काम किया मनवर मैं बताना चाहता हूँ इस सरकार से किन किन वर्गों को उम्मीद थी इस सरकार से उम्मीद थी देश के अन्नदाता किसानों को कि आप MSP दो गुना करेंगे आपने MSP दो गुना नहीं की आपने किसानों की फूट सबसिडी काटने का काम किया फर्टिलाइजर सबसिडी काटने का काम किया किसी छेतर को देने वाले बजट को खतम करने का काम किया बेरोजगारों को उम्मीद थी दस साल में आपने कहा था मानिवर 20 करोन नोकरियां देंगे बीस करोन नोकरियां आपने नहीं दी फिर नोजवानों ने कहा नोकरी दो नोकरी दो फिर आपने कहा पकोडा तलो पकोडा तलो फिर आपने कहा पान की दुकान लगा लो पान की दुकान लगा लो फिर आपने कहा चार साल की नौकरी कर लो सेना में चार साल की नौकरी मैं मानिवर आपके माध्यम से भारत के प्रधान मंतरी से बड़ी बिनमरता पूर्वक पूछना चाहता हूँ देश के प्रधान मंतरी को 73 साल की उमर में तीसरी बार प्रधान मंतरी बनना है लेकिन किसान का बेटा नौजवान सेना में चार साल की नौकरी करेगा ये भेदभाव क्यों है मैं पूछना चाहता हूँ मैं पूछना चाहता हूँ मानिवर आपके महध्यम से इस सरकार से जानना चाहता हूँ अगली योजना क्या आएगी आपकी आप कह रहे हो योजना ट्रेनिंग योजना 5,000 रुपए की ट्रेनिंग ले लो 5,000 रुपए की ट्रेनिंग ले लो मनवर 5,000 रुपए की ट्रेनिंग 500 बड़ी कमपणियों में आप देंगे मुझे भारत की 100 कमपनिया आप बता दीजे जिसमें एक कमपनी में आप 4000 ट्रेनी रख सकते हैं एक कमपनी बता दीजे जिसमें आप 4000 प्रसिक्चू आप रख सकते हैं ट्रेनिंग के तौर पे ये भी आपका आखड़ा सिर्फ एक जुमला है इसके अलामा कुछ नहीं है प्राइब 9 मुफ्त में 5 करोन 14 गाठा जाएगा भीक मांगो योजना भीक मांगो योजना लने का काम यह लोग करेंगे मनवर इस देश में आपने अर्थ बेवस्था को लेके कहा आप पांचवी बड़ी अर्थवेवस्ता है वो पांचवी बड़ी अर्थवेवस्ता का लाव किसको मिल रहा है आपके चंद पूझी पती मित्रों को जिसका 16,00,00 करोड रुपए आपने माफ किया जो 1000,00 करोड लूटकर हिंदुस्तान से चले गए मानवर मैं बड़ी बिनमरता पूरवक कहना चाहता हूं रेडी पट्री वालों का कोई योगदान नहीं, जो 10 करोड रेडी पट्री वाले पूरे देश में हैं उनका कोई योगदान नहीं है क्या मानिवर वो भी सरकार को टैक्स भरते हैं आपकी सरकार उनको भी फूटी आंक से देखना नहीं चाहती आपने रेडी पट्री वालों को कहा अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ अपने नाम के आगे नेम प्लेट लगाओ हिंदू की मुसलमान दलितों की पिछे आधिवासियो क्या हो या बताओ मैं पूछना चाहता हूँ आपके मार्जम से सरकार के कहना चाहता हूँ मानिवर अगर नेम प्लेट लगवाना है तो लगवाईए गले में नेम प्लेट नीरो मोदी के गले में नेम प्लेट लगवाईए कि 20,000 करोड रुपए हिंदुस्तान का वो बाकी है लगवाईए नेम प्लेट 10,000 करोड रुपए विजे माले हिंदुस्तान का बाकी है लगवाईए नेम प्लेट गले में ललित मोदी के की तीन हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का लूट के भाग गया लगवाईए नेम प्लेट मानिवर मैं कहना चाहता हूं नितिन संदेसरा के की वो छे हजार करोड रुपए हिंदुस्तान का लूट के भाग गया लगवाईए नेम प्लेट आदानी के कि ये धाई लाग करोड रुपए का करजा आपने एक आदमी को दे रखा है लगवाईए नेम प्लेट उन पूंजी पतियों को जिनों ने अंदुस्तान के बैंकों को खाली करने का काम किया मानुवर एक सकत्से कि आदो कया मानुवर यँ रखा है तव सकत्सुछा शिते एक सके एक सकते हैं CheckIRE कि आदू आद मिमार। and you are a senior person, Sanjay Ji, you are a senior person. दारा पर्वा में आप काफी कुछ के गए हैं, फिगर्स के बारे में, बाकि तो, you can make your point, no difficulty about it. One second, so the figures which you have given, you will have tough time in proving them, because these have been taken in stride, so all that will be deleted, and we will, unless you have real, factually formed of material, use a name. अजिए अजिए पॉइन आप के बारे में तो, यह कहना चाह रहा था, आपके माध्यम से, कि इस तरह के काम देश के अंदर नहीं होने चाहिए, भारत एक धर्म निर्पेक्च रास्टर है, और हम जानते हैं अपनी सामाजिक वेवस्था में, मैं जानता हूँ, इनके मन में दर्द होगा मानिवर, अभी चुनाव हा रहे हैं यह, उत्तर प्रदेश में, तो वहाँ पर अगर कोई बोर्ड लगाएगा, जाटा उढ़ाबा, एक सेकंड, जाटा उढ़ाबा कोई लगाएगा, कोई अपने धाबे के आगे, अगर बालमी की धाबा लिखेगा, तो आप लोग उसके आखाने नहीं जाओगे, मैं जानता हूँ आपकी मान सिक्ता, आप वो लोग हैं, जिन्होंने भारत के ततकालिन रास्टपती, स्री रामनात कोविज जी को प्रभु स्री राम के मंदिर के सिलन न्यास में नहीं बुलाया, आप वो लोग हैं जिन्होंने बौजूदा रास्टेपती स्रीमती द्रोबदी मुर्मूजी को राम मंदिर के उधगाटन में नहीं बुलाया आप दलितों से, पिछडों से, आदिवासियों से, अल्ब संककों से, मुसल्मानों से नफरत करने का काम करते हैं यह आपकी सच्चाई है, इसलिए नेम प्लेट मत लगवाईए, नेम प्लेट लगवाना है, तो जिन्होंने देश की बैंकों को लूटा है, उनका नेम प्लेट लगवाईए और मानिवर, मैं आपके माद्यम से, इस सरकार से कहना चाहिता हूँ, इनका बज़ट पढ़ रहा था, इनका बज़ट पढ़ रहा था मानिवर, जेलों को भी नो ने कम बज़ट दिया अरे जेल का बज़ेट तो बढ़ा दीजे तीन सो कर्म रुटे जेल का बज़ेट जेल का बज़ेट बढ़ा दीजे अरे अभी हमको जेल में भेजाए कल तुमको जेल में आना है तुम सबको जेल में आना है जेल का बज़ेट पहा दो जेलों को ठीक कर दो मानुवर में जेल के बजट पर बढ़ाने के लिए और इस पर आप गोर फर्माईए मानुवर मानुवर इसका ध्यान रखा जाएगा इन्होंने नयाई पालिकाओं के लिए जो बजट रखा वो नाकाफी है पांच करोन केसे पंडिंग है इस देश के अंदर और छे लाख लोगों को पूरे देश में जेलों में रखा गया है जिसमें करीब करीब 76% अंडर ट्रायल है इसका मतलब आपका मकसद नयाई दिलाना नहीं है आपका मकसद किसी मामले की सच्चाई तक पहुचना नहीं है आपका मकसद है पकल पकल के एक एक व्यक्ति को जेल में डालना आपने दिल्ली के मुक्खे मंतरी को जिनकी सुगर 36 बार 50 से नीचे जा चुकी है आपने दिल्ली के मुक्खे मंतरी को पकड़ के जेल में डाल दिया नहीं मानुवर अब इनको बार बार मौका मत दीजिए मुझे अपनी बार पूरी आपने दिल्डिंग सर आपने दो बार काम आपने लिए हैपजिट बना लिया इन्होंने सर दिल्ली के मुक्खे मंतरी को सर इन्होंने पकड़ के जेल में डाल के रखा दिल्ली के सिच्छा मंतरी को इन्होंने दो साल से जेल में रखा दिल्ली के स्वास्त मंतरी को इन्होंने दो साल से जेल में रखा आप एक एक विपक्ष के ने को अपने पकड़ के जेल में रखा आपका मकसद कराना नहीं नए दिलाना नहीं आपका मकसद हम लोगों को पकड़ के जेल में रखना है जितना जेल में डालोगे जितना जेल में डालोगे मैं आपसे कहना चाहता हूं जितना जेल में डालोगे उतना गर्त में जाओगे जिस क्या कि अपनी बात खत्म करूंगा मेरे टाइम में से उसको काट लिजेगा मानुवर भेदभाओ की बात सबसे भेदभाओ इनको करना है मुसल्मानों से भेदबाओ, सिक्षों से भेदबाओ, इसाईयों से भेदबाओ, दलितों से भेदबाओ, पिछलों से भेदबाओ और अब राज्यों से भेदबाओ राज्यों से भेदबाओ महिलाओं से भेदबाओ क्या भेदबाओ की असर इन्होंने 2,32,000 करोन रुपए 2,32,000 करोन रुपए दिल्ली के लोगों ने सरकार के केंद्री खजाने में टैक्स के रूप में दिया GST और इंकम टैक्स के रूप में बदले में हमको कितना मिलता है जीरो 9 साल से आप दिल्ली को बजट नहीं देते पंजाब के लोग मेरे में से काट लीजेगा सर एक दो मिनट काट लीजे पार्टी पार्टी के उसमें से काट लीजे पंजाब के लिए सर ये भेदभाव क्यों कर रहे हैं आप क्यों कर रहे हैं आप लिखते हैं राज्यों के विकास से देश का विकास है ये आप राज्यों का विकास कर रहे हैं एक एक करके टार्गेट करके विपक्षी राज्यों के साथ आपने भेदभाव करने का काम किया कोई मुझे कह रहा था सारे बजट कम किये किये सिख्षा के बजट को भी आपने कम कर दिया मैंने इन लोगों से कहा सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं है सिख्षा से इनका कोई लेना देना नहीं मानिवर क्यों लेना देना नहीं है क्योंकि दिल्ली विश्युविद्याले में मनुई स्मृती पढ़ाने जा रहे हैं ये लोग मनुई स्मृती पढ़ाएंगे कि डलितों के पिछडों के जिनको आप शूद्र कहते हैं आप शूद्र कहते हैं अगर वो स्लोक सुन लेंगे तो उनके कान में पारा आप कैसे डालेंगे ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे हैं दिल्ली विशुलि जाले में ये पढ़ाई आपकर आने जा रहे हैं इसलिए मानिवर मैं आपसे यही कहना गया है मित्रों के लिए बनाए गया है मित्रों के लिए बनाए गया है